Hello everyone, welcome to maths classes by KV teacher. बच्चों, आज इस वीडियो में हम एट क्लास मैथ्स की एक्सरसाइज 5.2 स्टार्ट करने वाले हैं। इससे प्रीवियस एक्सरसाइज में हमने डेटा को रिप्रेजेंट किया था बार ग्राफ में या फिर हिस्टोग्राम में। आपके कुछ रेक्टेंगुलर बार्स होते हैं जिसमें आपको डेटा शो करना होता है, फिर आप उससे कुछ कंक्लूजन्स निकालते हैं, डेटा को स्टडी करते हैं। यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट आपका कवर होगा that is pie chart. Pie chart में हम डेटा को रिप्रेजेंट करते हैं सर्कल के अंदर डिफरेंट सेक्टर्स में। एक सर्कल को अलग सेक्टर्स में डिवाइड कर लेते हैं, उसके बाद उसके अंदर आपको इन्फॉर्मेशन ढूंढनी होती है। जैसे कि ये इन्फॉर्मेशन है, सपोज करिए यहाँ पर कुछ लोगों से आपने पूछा कि वो किस मीन ऑफ ट्रांसपोर्ट से अपने ऑफिस जाते हैं और उसके बाद ये आपको एक पाई चार्ट दिया हुआ है। तो यहाँ पर आप देखते ही पता लगा सकते हैं कि 40% जो कि हाईएस्ट है यहाँ पर, सबसे ज़्यादा आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, सबसे ज़्यादा जो लोग हैं ऑफिस बाय कार जाते हैं और सबसे कम जो मीन ऑफ ट्रांसपोर्ट यूज़ किया जाता है वो है ट्रेन। ओके, आपने बच्चों से उनका फेवरेट फ्रूट पूछा तो इसमें आपने डिफरेंट सेक्टर्स में डिवाइड किया उसको, उसके बाद कलर अलग कर दिया, या फिर आप इसमें डिफरेंट डिजाइन्स बना सकते हैं जिससे कि जैसा कि कहा भी जाता है जस्ट एट ए ग्लांस, एक बार देखते ही आपको समझ में आ जाए। हमें दिखते ही पता लग रहा है यहाँ पर कि जो आपका ब्लू कलर है सबसे ज़्यादा वो यूज हुआ है, मतलब कि बनाना सबसे ज़्यादा फेवरेट फ्रूट है बच्चों का। उसके बाद है ग्रेप्स। ओके, तो ये है आपका पाई चार्ट। रीड तो आप डेफिनेटली कर ही लेंगे, जो क्वेश्चंस इनके बेसिस पर पूछे जाएंगे उनके आंसर्स भी आपको बता दिए जाएंगे। मेन जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि गिवन डेटा से पाई चार्ट बनाना कैसे है, तो वो स्टेप्स मैं आपको एक बार बता देती हूँ ब्रीफली, उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज पर मूव करेंगे। सपोज करिए इन्फॉर्मेशन आपको दी हुई है फेवरेट जंक फूड बच्चों के और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। एक स्कूल में सर्वे किया गया कि कितने बच्चों का फेवरेट जंक फूड जो है वो पिज़्ज़ा है, then burger, fries, pasta and noodles. और ये जो डेटा है ये आपके पास आया है। सबसे पहला काम आपका ये है टोटल फाइंड कर लीजिए, टोटल कितने स्टूडेंट्स का सर्वे हुआ है। तो इनका टोटल आप निकालेंगे, जीरो है लास्ट में, four plus eight twelve plus six eighteen plus two twenty plus two twenty two, two carry two plus three five six seven, seven hundred and twenty total है। ये आपने टेबल बना ली। उसके बाद नेक्स्ट आप एक और कॉलम इसमें ऐड करेंगे, आप यहाँ पर लिखेंगे इन फ्रैक्शन। ये जो बच्चे आपको यहाँ पर दिए हुए थे इनको फ्रैक्शंस में लिखेंगे। कैसे? फ्रैक्शन में हम लिखते हैं जो इसका पार्ट है अपॉन में टोटल, सबके डिनोमिनेटर में टोटल आप करेंगे three twenty by seven hundred twenty, one twenty by seven twenty, next will be one sixty by seven twenty, next eighty by seven twenty, next होगा फोर्टी बाई सेवन ट्वेंटी।
अब होना तो यूँ चाहिए कि इन फ्रैक्शन में जो आपने नंबर्स लिखे हैं, जो NCERT कहती है कि इनको शॉर्टेस्ट फॉर्म में लिखिए। फॉर एग्जाम्पल सेवन ट्वेंटी और थ्री ट्वेंटी, जीरो से zero cancel, eight four jar thirty two, eight nine jar seventy two, so ये फोर बाई नाइन आप लिखेंगे। सिमिलरली इसको कैंसिल करेंगे, लेकिन मैं ये कहती हूँ इसको मत कैंसिल करिए, शॉर्टेस्ट फॉर्म में मत लिखिए, क्योंकि एक्चुअली में पाई चार्ट बनाने में इन फ्रैक्शन का कोई यूज़ है ही नहीं। इसके बाद जो आप सेंट्रल एंगल निकालेंगे ना, मेन उसका काम है। और सेंट्रल एंगल जब हम निकालते हैं तो हम इन सभी को 360 से मल्टीप्लाई करते हैं, तब कई बार ये नंबर यहाँ से डायरेक्ट कैंसिल हो जाते हैं और आपकी कैलकुलेशन थोड़ी सी ईजी हो जाती है। टाइम कंज्यूमिंग है अगर आप फ्रैक्शन को शॉर्टेस्ट फॉर्म में करते हैं फिर मल्टीप्लाई करते हैं, इससे अच्छा ये है इन फ्रैक्शन एज it is रहने दीजिए, कुछ चेंज मत करिए। नेक्स्ट एक और कॉलम बनाइए और वहां पर आप लिखेंगे सेंट्रल एंगल, जो कि मेन आपका है, यही यूज होता है आपके पाई चार्ट को बनाने में। सेंट्रल एंगल में जो फ्रैक्शन लिखा है एज it is लिख दीजिए 120 बाई 720। कई बार बच्चे एक्चुअली स्टेप को मिस भी कर देते हैं, स्किप कर सकते हैं आप इसको, ज़रूरी नहीं है इन फ्रैक्शन लिखना, आप इसके बाद डायरेक्ट सेंट्रल एंगल पर आ सकते हैं। सेंट्रल एंगल में पहले फ्रैक्शन में लिखा जाता है, फिर क्या करना है ये मैं अभी बता देती हूँ। Seven twenty, one sixty by seven twenty जो लिखा है एज it is लिख लीजिए, seven hundred and twenty, this is forty by seven twenty. Okay, अब जो भी आपके ये एंगल्स हैं इनको आपको मल्टीप्लाई करना है 360 से। सेंट्रल एंगल में क्या होता है, फ्रैक्शन में जो नंबर्स हैं आपके उनको आप 360 से मल्टीप्लाई करते हैं। स्टेप वाइज लर्न कर लीजिए इन सभी चीज़ों को। अब यहाँ पर आप कैंसिल आउट करेंगे और शॉर्टेस्ट जो आंसर है आपका वो फाइंड करेंगे। 0 से 0 कैंसिल और seventy two five jar three sixty होते हैं। 0 से 0 कैंसिल, सेवेंटी टू फाइव jar, देखिए सभी में कॉमन एक वो आ जाएगा, कैलकुलेशन आपकी आसान हो जाएगी। Seventy two five jar three sixty, चाहे तो करके देख लीजिए आप, seventy two into five, five two jar ten, five seven jar thirty five plus one thirty six. Okay, अब मल्टीप्लाई करिए, 32 यहाँ पर है आपका, मल्टीप्लाई करेंगे 5 से, this will be equals to, uh, five two jar ten, five three jar fifteen, sixteen, one sixty और ये डिग्री में आएगा आपका। Next is sixty, sixty degree, next is eighty degree, next is forty degree और next is twenty degree. Okay, ये आपके डिग्रीज में आगे सेंट्रल एंगल। अब इन सेंट्रल एंगल को लेकर आप अपना पाई चार्ट ड्रॉ करेंगे। वो कैसे करना है ये मैं आपको बताऊंगी जब हम क्वेश्चन करेंगे तब, क्योंकि इसके लिए आपको डी की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहला एंगल यहाँ पर आप अभी चलिए रफली बता देती हूँ विदाउट, uh, डी के, डी को बिना यूज़ किए। यहाँ से आप एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे ऐसे। उसके बाद सबसे पहला एंगल आपका 160 का है, 160 डिग्री का एक एंगल बनाएंगे, ऑब्वियसली ऑब्ट्यूज एंगल बनेगा आपका। डी यहाँ पर रखिए, 160 का एक एंगल बनाइए। उसके बाद यहाँ पर आप डी रखेंगे और 60 डिग्री का एंगल बनाएंगे 60। उसके बाद आप यहाँ पर नेक्स्ट जो लाइन है यहाँ पर डी रखेंगे और 80 डिग्री का एंगल बनाएंगे। नेक्स्ट जो लाइन आपकी बनी है उसमें आप रखेंगे 40 का एंगल बनाएंगे और लास्ट में 20 अपने आप बच जाएगा। ये जो लास्ट एंगल होगा ये बाय डिफॉल्ट 20 होगा और ये आपका पाई चार्ट बन जाएगा। ओके, बाकी जैसा मैंने कहा क्वेश्चंस जब आएंगे तब आपको और डिटेल में बताया जाएगा। अभी सिर्फ आप सेंट्रल एंगल कैसे निकालना है इसका देख लीजिए। यहाँ पर ये दोनों चीज़ें तो आपको क्वेश्चन में ही दी होगी। आप टोटल निकालेंगे, पहले इन फ्रैक्शन लिखेंगे, this upon total, this upon total, जो भी नंबर है अपॉन में टोटल करके फ्रैक्शन में लिख लेंगे। उसके बाद सेंट्रल एंगल होता है फ्रैक्शन इंटू 360। 360 से क्यों मल्टीप्लाई करते हैं हम लोग, क्योंकि ये जो आपका पाई चार्ट है सर्कल, इसमें बीच का पूरा एंगल 360 का है। ये कंप्लीट एंगल है ना, और आप जानते हैं कंप्लीट एंगल 360 का होता है। That is why हम इसको 360 से मल्टीप्लाई करके डिग्रीज में लेकर आते हैं। ओके, क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं अब। इस एक्सरसाइज के सभी क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट है वैसे तो। पहला क्वेश्चन है, a survey was made to find the type of music that a certain group of young people liked in a city. एक सर्वे किया गया एक सिटी में कि लोगों को किस टाइप के म्यूजिक पसंद है। Adjoining pie chart shows the finding of the survey. ये पाई चार्ट आपको बता रहा है सर्वे में क्या पता लगा। लाइट म्यूजिक 40% लोग पसंद करते हैं, सेमी क्लासिकल 20, क्लासिकल म्यूजिक 10 और फॉक म्यूजिक जो है वो 30% लोगों को पसंद है। अब कुछ क्वेश्चन है आपके लिए। If 20 people liked classical music, अगर क्लासिकल म्यूजिक 20 लोगों को पसंद है, how many young people were surveyed? तो बताइए टोटल कितने लोगों का सर्वे हुआ था। अब आप 8 क्लास में आ गए, अब क्वेश्चन वैसे नहीं आएंगे कि सबसे ज़्यादा कौन सा म्यूजिक पसंद किया जाता है, सबसे कम। अब एक्चुअली क्वेश्चन थोड़े से आपको ऐसे दिए जाएंगे जहां पर आपको कैलकुलेशन करनी हो, और कैलकुलेशन भी ऐसी नहीं कि आपको टोटल दे दिए, टोटल इतने लोग हैं तो बताइए क्लासिकल कितनों को पसंद है, तो इसमें आप टोटल का 10% फाइंड कर दो और क्लासिकल आपको मिल जाए। क्वेश्चन उल्टा दिया गया है, आपको पता है क्लासिकल का परसेंट 10% है, क्लासिकल 20 लोगों को पसंद है, आपको total number of people find करने हैं। ओके, क्वेश्चन क्लियर है। अब देखिए करेंगे कैसे। आप कहेंगे मान लीजिए let total number of people surveyed, let total, this is question number first का first part, total number of people surveyed be x. मान लीजिए हमने एक्स लोगों का सर्वे किया था। अब अगर टोटल एक्स लोगों का सर्वे किया, 10% को क्लासिकल म्यूजिक पसंद है, तो यानी कि 10% ऑफ एक्स, 10% ऑफ टोटल लोगों को क्लासिकल पसंद है, और एक्चुअली में क्लासिकल कितने लोगों को पसंद है, 20 पीपल लाइक क्लासिकल म्यूजिक। तो आप कहेंगे कि 10% ऑफ एक्स, टोटल का 10% जिनको क्लासिकल पसंद है वो एक्चुअली में 20 पीपल है। अब यहाँ से आपको एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, जो काफ़ी क्वेश्चन आप I think six class में फ्रैक्शंस में कर चुके हैं। 10% का मतलब है 10 by hundred, of means into x, this is equals to 20। यहाँ से एक्स की वैल्यू फाइंड करिए, 100 को उधर ले जाइए, मल्टीप्लाई हो जाएगा। आप कहेंगे 10 into x equals to 20 multiplied by 100, 10 को डिनोमिनेटर में ले आइए, x equals to 20 multiply by 100 by 10, 0 से 0 कैंसिल, 20 इंटू 10 इज 200, यानी कि टोटल 200 लोगों का सर्वे हुआ था। तो आप लिखेंगे so 200 people were surveyed.
ओके, क्वेश्चन में टोटल मिसिंग है और एक्चुअली हमारी सारी चीज़ें टोटल से ही स्टार्ट होती है, तो उसको एक्स मान लीजिए। अब टोटल का टेन परसेंट लोगों को क्लासिकल म्यूजिक पसंद था, तो टोटल का ten percent, ten percent of total equals to twenty, क्योंकि ये एक्चुअली फर्स्ट पार्ट में आपको ट्वेंटी दिया हुआ है। Next question is which type of music is liked by maximum number of people. ये तो बहुत आसान है आप लोगों के लिए। सबसे ज़्यादा कौन सा म्यूजिक पसंद करते हैं? सबसे ज़्यादा लोग लाइट म्यूजिक पसंद करते हैं, क्योंकि फोर्टी परसेंट जो कि मैक्सिमम है वो उसी में ही है, forty percent which is light music. If the cassette company, cassette company were to make one thousand CDs, एक कैसेट कंपनी है जो वन थाउजेंड सीडी बना रही है म्यूजिक की, how many of each type would they make? तो वो हर टाइप की कितनी बनाएँगी? देखिए बिजनेसमैन के माइंड में ये चीज़ होती है, जो चीज़ जितना बिकेंगी, जो ज़्यादा बिकती है वो ज़्यादा बनाता है, जो कम बिकती है वो कम बनाता है। तो यानी कि अगर लाइट म्यूजिक शहर में फोर्टी परसेंट लोगों को पसंद है तो जितनी उसकी सीडीज़ हैं उसका फोर्टी परसेंट वो लाइट म्यूजिक वाला बनाएगा। ओके, कितनी आप प्रोडक्शन करते हैं, क्या लोगों की पसंद है, उसमें डायरेक्ट रिलेशन होता है। तो आप लिखेंगे टोटल सीडीज एक्स है, ये थर्ड पार्ट का आंसर है। कैसेट्स I think CDs और cassettes, CDs is equals to X, sorry is equals to one thousand, ये तो गिवन है हमें टोटल। ओके, तो सेमी क्लासिकल की कितनी होगी? सेमी क्लासिकल कितने लोग पसंद करते हैं? ट्वेंटी परसेंट, तो हम अपने सीडी का twenty percent, twenty percent of one thousand semi classical की बनाएँगे, यानी कि twenty by hundred into one thousand, zero zero, twenty into ten two hundred, यानी कि two hundred CDs semi classical की होगी। नेक्स्ट है क्लासिकल, क्लासिकल टेन परसेंट है, तो आप लिखेंगे क्लासिकल में हम लोग बनाएँगे टेन परसेंट ऑफ वन थाउजेंड, क्योंकि हम वन थाउजेंड सीडी बना रहे हैं तो उसका टेन परसेंट क्लासिकल, क्योंकि टेन परसेंट लोगों को ही क्लासिकल पसंद है। Zero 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 ten into ten is hundred. Next is light, light music forty percent को पसंद है, तो आप forty percent of one thousand CDs हम लोग लाइट म्यूजिक की बनाएँगे। Forty by hundred into thousand, four hundred आप लाइट की बनाएँगे। And folk music thirty percent लोगों को पसंद है, सो फॉक में आप कितनी बनाएँगे? Thirty percent of one thousand, that means thirty by hundred into one thousand, three hundred. तो ये आपका डिस्ट्रीब्यूशन होगा हज़ार सीढ़ियों का। Two hundred CDs semi classical, hundred classical, four hundred light and three hundred will be of folk music. Clear है? चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट सेकेंड क्वेश्चन है आपका, a group of three hundred sixty people were asked to vote for their favourite season from the three seasons, rainy, winter and summer. Three seasons होते हैं, हमने लोगों से पूछा उन्हें कौन सी सीजन पसंद है, तो नाइन्टी जो लोग थे जो वोट्स आए हैं वो समर सीजन के फेवर में आए हैं, वन ट्वेंटी लोगों को रेनी सीजन पसंद है और वन फिफ्टी को विंटर सीजन पसंद है।
अब आपका क्वेश्चन है which season got the most votes. ये तो बहुत आसान है, सबसे ज़्यादा वोट्स किस सीजन को मिले हैं? सो विंटर सीजन को, क्योंकि 150 सबसे ज़्यादा लोग उसी में ही हैं, तो इसका आंसर आप लिख देंगे विंटर। सिंपल आंसर लिखना है, इसमें कुछ नहीं करना ज़्यादा। Find the central angle of each sector. हर एक सेक्टर का सेंट्रल एंगल निकालिए, जो मैं आपको बता चुकी हूँ पहले, हम अभी फाइंड भी कर लेंगे, और उसके बाद पाई चार्ट ड्रॉ करिए। ओके, सो सबसे पहले आप कहेंगे जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है उसको एज इट इज़ लिख लीजिए। आप लिखेंगे season straight line, then number of people या फिर वोट्स स्ट्रेट लाइन, उसके बाद आप फ्रैक्शन में निकालेंगे, फ्रैक्शन इन फ्रैक्शन, ओके, और लास्ट में central angle, central angle, okay. चलिए सीजन, और यहाँ पर एक और स्ट्रेट लाइन। सीजन्स हैं आपकी summer, rainy and winter, summer, rainy, winter. Summer कितने लोगों को पसंद है? 90, 120 एंड 150। सबसे पहला काम क्या था हमारा सेंट्रल एंगल फाइंड करने में? पहले टोटल निकाल लीजिए, टोटल लोग कितने हैं? 0 0 0, 5 plus 2 7, 7 plus 9 16, carry 1, 1 2 3, 360। In fraction आप लिखेंगे 90 बाई 360, 120 बाई 360 एंड 150 बाई 360। जैसा मैंने कहा शॉर्टेस्ट फॉर्म में मत करिए, क्वेश्चन मुश्किल ही होगा। अब देखिए आज क्वेश्चन एक्चुअली में कितना आसान है। जब आप सेंट्रल एंगल निकालते हैं, आप फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करते हैं 360 से, सो, uh, 150 बाई 360 इंटू 360। अब आप देख रहे हैं 360 360 यहाँ पर अपने आप ही कैंसिल हो रहा है। मैक्सिमम टाइम यही होता है, तो that is why हम फ्रैक्शन को ज़्यादा सॉल्व नहीं करते। आंसर आपका 90 degree, sorry this is 120, 120 degree and 150 degree. अब इतने डिग्रीज के एंगल्स आपको बनाने हैं एक सर्कल के अंदर। उसके लिए सबसे पहले तो आप एक सर्कल ड्रॉ करेंगे कंपास की हेल्प से, उसके बाद उसके सेंटर से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे, यानी कि एक रेडियस बनाएंगे। अब डी रखिए इस लाइन के ऊपर और एंगल बनाइए 90 डिग्री का। डी में ध्यान रखिए, डी आपको अच्छे से प्लेस करना आना चाहिए। डी में क्या होता है, ये जो आपका, ये जो पॉइंट है आपका बीच में, ये बिल्कुल लाइन के बिगनिंग में आना चाहिए और ये जो लाइन है ये इस लाइन के ऊपर बिल्कुल स्ट्रेट आउट होनी चाहिए। ओके, ये डी हमने रख दिया, ये यहाँ पर ये पॉइंट है और ये एक स्ट्रेट लाइन है हमारी। अब आप क्या करेंगे, इसके बाद यहाँ से 90 डिग्री कहाँ इस तरफ से काउंट करना स्टार्ट करेंगे। लाइन में यहाँ पर 0 है तो यहाँ से काउंट करके आप 90 डिग्री आपका ये रहा, यहाँ पर एक पॉइंट लगा लीजिए इस तरीके से। ओके, डी हटाइए, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करिए सेंटर से इसको ज्वाइन करती हुई, ताकि ये आपका 90 डिग्री का एंगल बन जाए। और ये आपका फर्स्ट सेक्टर होगा जो 90 डिग्री आपने बनाया है। अब फिर से आपको डी रखना है, लेकिन इस बार इस लाइन के ऊपर नहीं, जो आपने नई लाइन बनाई है ये वाली, इसके ऊपर आप रखेंगे। ऐसे थोड़ा सा घुमा लीजिए इसको, ध्यान रखिएगा पोजीशन बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए डी की। सेंटर पॉइंट पर ये सेंटर पॉइंट होगा आपका और ये लाइन के ऊपर लाइन होगी। सेकेंड एंगल हमारा कितना था? Second angle was rainy season का था आई थिंक 120 डिग्री। तो 120 यहाँ से आप जीरो से काउंट करना स्टार्ट करेंगे। 120 कहाँ है? ये रहा, तो यहाँ पर आप एक डॉट लगा देंगे 120 के ऊपर, ये। ओके, अब इसको रिमूव करिए, यहाँ से हटाइए। अब एक लाइन आप ड्रॉ करेंगे, सेंटर को ज्वाइन करती हूँ, जो इस पॉइंट को और सेंटर की लाइन को आपको आपकी ज्वाइन करें। और ये जो थर्ड तीन ही आपकी वेरिएशंस थे, तीन ही आपके सेक्टर्स थे। पहला था हमारा 90 डिग्री वाला समर, सेकंड था रेनी। अब थर्ड जो विंटर है ये बाय डिफॉल्ट 150 डिग्री का बच जाएगा, क्योंकि ये पूरा एंगल 360 होता है। ये आपने 90 बनाया, ये आपका 120 है, तो ये अपने आप 150 होगा। आप अगर चाहे तो इसको डी से मेजर करके भी देख सकते हैं। अब इसमें आप तीनों जो सीजन्स हैं कोई भी की बना दीजिए। सपोज करिए रेनी सीजन में हमने ये वाली की बनाई है, sorry this was summer season. Rainy season में आपने मान लीजिए ये वाली की बनाई है, और विंटर को आप खाली भी छोड़ सकते हैं। तीनों थोड़े अलग दिखने चाहिए। और यहाँ पर की में आप लिखेंगे भी साइड में की कि ये वाला जो इस तरीके से है जिसमें ये हमारा है समर सीज़न, जहाँ पर हमने डॉट्स लगाए हैं ये है हमारा रेनी सीज़न, और जो खाली है बॉक्स वो है हमारा विंटर सीज़न। ओके, और ये आपका पाई चार्ट तैयार हो जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। Next question is draw a pie chart showing the following information. यहाँ पर आपको ये पाई चार्ट बनाना है, ये इन्फॉर्मेशन जो शो कर रहा हो। The table shows colour preferred by a group of people. Colour की प्रेफरेंस दी हुई है, ब्लू कलर 18 लोगों को पसंद है, green 9, red 6, yellow three and total भी आपको दिया है 36। तो पहली जो आप टेबल, सबसे पहले तो आप टेबल बनाएंगे सेंट्रल एंगल, क्योंकि आपको फाइंड करना है। टेबल में पहले दो कॉलम्स तो आपके यही होंगे, colours and number of people, colours and then people, number of people. Okay, colour कौन कौन से हैं आपके पास? ग्रीन, Sorry first one is blue, green, red. थोड़ा गैप दे दीजिए क्योंकि आगे फ्रैक्शन में जब लिखते हैं तो वो एटलीस्ट दो लाइंस उसमें चाहिए होती है, तो एक लाइन छोड़ के तब आप नेक्स्ट लिखेंगे कॉपी में अपनी। नेक्स्ट इज येलो, ब्लू पसंद है 18 को 9, then 6 and last one is 3। Total भी आपको दिया है 36। इसके बाद आप लिखेंगे in fraction 18 by 36, cancel मत करिएगा, 9 by 36, 6 by 36, 3 by 36। Generally ऐसे ही नंबर्स आते हैं कि 18 से 36 कैंसिल हो जाएगा, 9 की टेबल में भी 36 आता है, लेकिन आपको कैंसिल आउट नहीं करना है क्योंकि जैसा कि मैंने कहा क्वेश्चन मुश्किल ही बनता है कैंसिल करने से, डिफरेंट आपके डिनोमिनेटर्स आएंगे। 360 से जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो डिफरेंट नंबर से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इसके बाद हम निकालेंगे सेंट्रल एंगल। सेंट्रल एंगल होता है जो फ्रैक्शन आपको दिया है इंटू 36, 360, क्योंकि हमेशा बीच का जो एंगल है वो 360 डिग्री का होता है। 9 by 36 into 360, 6 by 36 into 360 और 3 बाई 36 इंटू 360। देखिए अच्छा हुआ हमने कैंसिल नहीं किया क्योंकि यहाँ पर सब जगह कैंसिल होके ये 10 हो जाएगा। अब आपके एंगल्स कितने के होंगे? फर्स्ट एंगल होगा 180 degree, next is ten eight jar, ten nine jar 90 degree, 60 degree and 30 degree. ये आपके सेंट्रल एंगल्स हैं। अब पाई चार्ट आपको बनाना है, आप एक सर्कल ड्रॉ करेंगे। सर्कल में सबसे पहले सेंटर से जाती हुई एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे लाइक this. पहला एंगल आपको बनाना है 180 डिग्री का। अब 180 डिग्री डी से मेजर करने की ज़रूरत आपको नहीं है क्योंकि आप जानते हैं 180 का जो एंगल होता है वो स्ट्रेट एंगल बनता है हमेशा। तो एक काम करिए, यहाँ से सेंटर से एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर दीजिए, इसको बिल्कुल स्ट्रेट लाइन बना दीजिए, तो ये आपका एंगल हो जाएगा 180 डिग्री का। ओके, यहाँ पर आपका अगर सेंटर था तो ये सेंट्रल एंगल है आपका 180। नेक्स्ट सेकेंड कितना है? 90 डिग्री। 90 आप कैसे बनाएंगे? डी को आपको इसके ऊपर रखना है ताकि एंगल इधर बने, तो डी को बिल्कुल उल्टा कर लीजिए। ध्यान रखिएगा सेंटर पर यहाँ पर आपको डी रखना है जिससे कि ये सेंटर के ऊपर सेंट्रल पॉइंट हो। अभी भी ये सेंटर पर नहीं है, थोड़ा सा इस तरफ शिफ्ट करना पड़ेगा और लाइन के ऊपर लाइन हो। ओके, ये वाला ऐसे। अब 90 डिग्री आपको बनाना है। 90 कहाँ है? यहाँ से इस वाली लाइन से आप बना रहे हैं, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। 90 ये रहा, तो यहाँ पर एक डॉट लगा लीजिए ये वाला। अब इसको रिमूव करिए और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दीजिए सेंटर को और इस पॉइंट को मिलाती हुई, एक और रेडियस आपकी। ओके, ये सेकेंड आपका 90 डिग्री का एंगल हो गया। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट था 60 डिग्री, तो 60 डिग्री के लिए डी आप इस पे रखेंगे, इस तरफ बनना है एंगल, तो डी आपको ऐसे रखना पड़ेगा। सेंटर पर लेके जाइए। यस परफेक्ट। नो, अभी ये देखिए क्यों सही नहीं है, क्योंकि ब्लैक लाइन यहाँ है, डी की जो लाइन है वो थोड़ा सा नीचे है। अगर मैं जूम करके आपको दिखाऊं, ये देखिए ये करेक्ट पोजीशन नहीं है, तो थोड़ा सा हल्का सा ये परफेक्ट पोजीशन है, सेंटर यहाँ पर है और लाइन के ऊपर आपकी जो लास्ट लाइन है डी की वो है। कितने डिग्री का एंगल था? थर्टी डिग्री, थर्टी और सिक्सटी, सिक्सटी सॉरी रेड वाले सिक्सटी थे। सो सिक्सटी कहाँ पर है? ज़ीरो आप ऊपर वाला ही लेते हैं जनरली, सिक्सटी यहाँ पर है आपका, यहाँ पर एक डॉट लगा लीजिए सिक्सटी, डी को रिमूव करिए और यहाँ से इस पॉइंट को और सेंटर को ज्वाइन कर दीजिए, ये आपका नेक्स्ट सिक्सटी डिग्री का एंगल हो गया। अब लास्ट में जो आपका ये बचता है, लास्ट में हमारा थर्टी डिग्री का एंगल बनता है, ये थर्टी ही होगा। आप अगर चाहे तो इसको मेजर कर सकते हैं। ये देखिए डी रखा, ये थर्टी डिग्री का एंगल आपका बन रहा है यहाँ पर। तो लास्ट में बाय डिफ़ॉल्ट उतना ही एंगल बन जाता है, आप चाहे तो उसको क्रॉस चेक कर सकते हैं। अब इसमें कोई भी एक की बना दीजिए। सबसे पहला कौन सा कलर था हमारा? ब्लू। तो एग्जाम में क्योंकि ब्लू कलर वगैरह आपके पास नहीं होते, अदरवाइज चाहे तो आप कॉपी में अगर करना चाहे इसमें ब्लू, इसमें रेड, ये सब कलर भी कर सकते हैं। अभी आप सिर्फ कोई की मान लीजिए ब्लू कलर में आपने ये किया है, red, next one was green, green में आपने डॉट्स लगाए हैं ऐसे, नेक्स्ट में आपने क्रॉस लगाए हैं और लास्ट वाले को खाली छोड़ दीजिए। ओके, और यहाँ पर की बना दीजिए कि की में जहाँ पर ये वाला है ये हमारा ब्लू कलर है, कि अगर किसी के पास ये ना हो, सपोज करिए टेबल नहीं है, कोई आपका सिर्फ पाई चार्ट दे रहा है, देख रहा है, तो उसको पता लगे कि ये क्या इन्फॉर्मेशन शो कर रहा है कि ये जो है ये ब्लू कलर की प्रेफरेंस है बच्चों की। नेक्स्ट वन is green, जिसमें ऐसे हैं, ये ग्रीन है, जहाँ पर क्रॉस है ये आपका रेड कलर है और ये जो आपके लाइंस हैं ये आपका येलो कलर है। ओके, चलिए इसी के साथ क्वेश्चन आपका ख़त्म होता है। Next fourth, the adjoining pie chart, next में आपको पाई चार्ट दिया हुआ है यहाँ पर, gives the marks scored in an examination by students in Hindi, English, math, social science and science. एक बच्चे ने अलग अलग उसने कितने मार्क्स स्कोर किए वो आपको यहाँ दिया हुआ है। अगर total marks obtained by students is 540, total marks आपको दे दिए 540, तो आंसर बताइए इन क्वेश्चन का, in which subject did the student score 105 marks, किस सब्जेक्ट में बच्चे के 105 मार्क्स आए हैं। इसका एक आसान तरीका मैं बता देती हूँ, वैसे तो डायरेक्ट फॉर्मूला भी है इसका, अगर आप लर्न कर सकिए एग्जाम में। फॉर्मूले में आप क्या करेंगे, टोटल हमारा सेंट्रल एंगल 360 का होता है, 360 divided by total, total marks कितने हैं आपके 540, और मल्टीप्लाई कर दीजिए उसको जितना आपको सेंट्रल एंगल, सॉरी मार्क्स आपको दिए हुए हैं, बच्चे ने जितने निकाले हैं 105, तो डिग्री आपको पता लग जाएगी कि कितने डिग्री है, क्योंकि यहाँ पर परसेंट नहीं है, आपको डिग्री में मार्क्स दिए हुए हैं और टोटल जो डिग्री है हमारी वो 360 होती है। तो यहाँ से आप जब इसको सॉल्व करेंगे ये आपका 70 डिग्री आएगा, जीरो से जीरो कैंसिल, कैंसिल आउट कर दीजिएगा सभी को। 70 डिग्री किसका आंसर है, हिंदी का, ठीक है। अगर ये आपको याद नहीं रहता बाय डिफॉल्ट एग्जाम में तो आप क्या करेंगे, आप कहेंगे टोटल 540 मार्क्स है और हमारा सेंट्रल एंगल कितने का होता है? 360 का। तो आप कहेंगे फॉर 540 मार्क्स, 540 मार्क्स के लिए सेंट्रल एंगल कितना है? Total marks total central angle है 360। फॉर वन मार्क ये आपको पहले बताया जा चुका है कि जब ज़्यादा का कुछ दिया हो और वन का निकालना हो आप हमेशा डिवाइड करते हैं। 540 उधर जाकर डिवाइड हो जाएगा 360 अपॉन 540। वन मार्क के लिए इतने डिग्री का एंगल बनेगा। आपको कितने मार्क्स चाहिए? आपके आए हैं 105 मार्क्स। एक सब्जेक्ट में पता नहीं कौन सा सब्जेक्ट है, तो फॉर 105 मार्क्स 105 मार्क्स के लिए सेंट्रल एंगल कितने का बनेगा? 360 अपॉन 540 मल्टीप्लाइड बाय 105। बात वही हो गई, लेकिन यहाँ पर आपको लर्न नहीं करना पड़ा। 540 मार्क्स के लिए सेंट्रल, टोटल मार्क्स के लिए टोटल एंगल, वन मार्क के लिए इतने का एंगल, तो इतने मार्क के लिए एंगल कितना? जीरो से zero cancel, fifty four thirty six two से कैंसिल हो जाएंगे, two two jar four, two seven jar fourteen, two one jar two, two eight jar sixteen, twenty seven और एटीन थ्री से कैंसिल हो जाएंगे, three nine jar twenty seven, three six jar eighteen, three three jar nine, three to jar six, three इससे कैंसिल हो जाएगा, थ्री से hundred and five sorry cancel हो जाएगा, three three jar nine, three five jar fifteen, and thirty five और two, thirty five into two seventy, यानी कि सेंट्रल एंगल कितना है? सेंट्रल एंगल जिस सब्जेक्ट का सेवेंटी डिग्री है वही वो सब्जेक्ट है। सो द सब्जेक्ट is, किसका सेंट्रल एंगल सेवेंटी है? हिंदी का। So the central, so the subject is Hindi. Hindi वो सब्जेक्ट है, टोटल अगर 540 है तो उसमें मार्क्स बच्चे के 105 आए हैं। Next question, how many marks were obtained by student in maths more, sorry, how many more marks were obtained by students in maths than Hindi. Maths में हिंदी से कितने ज़्यादा नंबर आए हैं? मैथ्स का सेंट्रल एंगल हिंदी से कितना ज़्यादा है? आप लिखेंगे this is answer number two, central angle of maths equals to 90 degree, central angle of Hindi, Hindi में कितना है? 70 डिग्री। तो डिफरेंस कितना है मैथ्स और हिंदी के सेंट्रल एंगल का डिफरेंस अभी पूछ रहे हैं, एंगल कितना बड़ा है इसका, that is equals to twenty degree. Angle में डिफरेंस 20 डिग्री का है तो मार्क्स डिफरेंस कितना हो जाएगा? Marks difference equals to 20 degree. Total आपका जो डिफरेंस है अपॉन में टोटल एंगल कितने का होता है? 360 मल्टीप्लाइड बाय टोटल मार्क्स 540। जितने का एंगल डिफरेंस है उसको डिवाइड कर दीजिए टोटल सेंट्रल एंगल से, 360 का सेंट्रल एंगल है और मल्टीप्लाई मार्क्स कितना है, यानी कि 20 डिग्री ऑफ 360 into five forty. तो यहाँ पर आप लिखेंगे जीरो से zero cancel, thirty six fifty four, eighteen की टेबल में दोनों आते हैं, eighteen to ज़ार thirty six, eighteen three ज़ार फिफ्टी फोर, टू से ट्वेंटी कैंसिल हो जाएगा, टेन, टेन थ्री ज़ार थर्टी, मतलब डिफरेंस जो है वो थर्टी मार्क्स का है, is of thirty marks. Maths में उसके थर्टी मार्क्स ज़्यादा आए हैं हिंदी से। Next, examine whether the sum of marks obtained in social science and maths is more than science and Hindi. SST और मैथ्स में देखिए कि क्या उसने ये नहीं पूछा कितने ज़्यादा है, बस ये पूछा है क्या एसएसटी और मैथ्स के मार्क्स ज़्यादा है साइंस और हिंदी के मार्क्स मिला के। ये हम सेंट्रल एंगल से ही डिसाइड कर सकते हैं। आप लिखेंगे sum of central angles of maths and social science. Maths और सोशल साइंस के सेंट्रल एंगल का सम कितना है, नाइन्टी प्लस सिक्सटी फाइव यानी कि वन हंड्रेड एंड फिफ्टी फाइव degree. उसके बाद दूसरा कौन से, दूसरे कौन सब्जेक्ट है, science and Hindi. Science and Hindi, तो साइंस एंड हिंदी के सेंट्रल एंगल का सम कितना है, सेवेंटी प्लस एटी यानी कि one hundred and fifty degree. Obviously one fifty five ज़्यादा है यानी कि येस, वेदर यानी कि क्या इन दोनों के मार्क्स का सम इससे ज़्यादा है, तो ऑफकोर्स ज़्यादा है, फाइव डिग्री का फ़र्क है। अगर हम नंबर्स में बात करेंगे तो फिर वो आपको फाइव डिग्री को डिवाइड करना पड़ेगा थ्री सिक्सटी डिग्री से और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा फाइव फोर्टी से। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। The number of students in hostel speaking different languages are given below. आपको पाई चार्ट ड्रॉ करना है, तो सबसे पहले आप अपनी टेबल कंप्लीट करेंगे। ये आपका डेटा है, languages Hindi, English, Marathi, Tamil and Bengali और स्टूडेंट्स forty, twelve, nine, seven and four. तो सबसे पहले इन फ्रैक्शन आप लिखेंगे। टोटल uh, कितना है, forty, fifty two, fifty two plus nine sixty one, sixty one plus seven sixty eight plus four seventy two, तो टोटल सेवेंटी टू है। Forty by seventy two, twelve by seventy two, nine four by seventy two. अब आप लिखेंगे central angle, angle forty by seventy two जो फ्रैक्शन में है into three sixty, twelve by seventy two into three sixty, nine by seventy two into three sixty, seven upon seventy two multiplied by three sixty, four by seventy two multiplied by three sixty. Seventy five के टेबल में फाइव ज़ार थ्री सिक्सटी आते हैं, तो इसको आप कैंसिल कर सकते हैं, फाइव ज़ार five five. Okay, now four five ज़ार ट्वेंटी यानी कि ये टू हंड्रेड डिग्री का एंगल बनेगा, ट्वेल्व फाइव ज़ार सिक्सटी, नाइन फाइव ज़ार forty five, seven five ज़ार thirty five and four five ज़ार ट्वेंटी डिग्री। उसके बाद ये आपके सेंट्रल एंगल निकल गए, इन्हीं को ही आपको सर्कल में बनाना है। आप एक सर्कल ड्रॉ करेंगे। इसमें सबसे पहला एंगल थोड़ा सा डिफिकल्ट है क्योंकि 200 डिग्री का एंगल है और हमारे डी में 200 डिग्री होता ही नहीं है। तो आप क्या करेंगे, पहले 180 डिग्री बना लीजिए। आपने एक सेंटर से एक लाइन ड्रॉ की ऐसे, 180 डिग्री आपको पता है रफली कहीं ना कहीं कि इतना होता है।
और अब आप यहाँ से 20 डिग्री ड्रॉ करेंगे 180 के बाद। 180 में अगर मैं 20 यहाँ पर ऐड कर दूँ तो ये पूरा 200 का बन जाएगा ना। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, पहले पेंसिल से इसको ये एक लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर लीजिए, स्ट्रेट लाइन। बाद में इसको इरेज कर देना है क्योंकि एक्चुअली में 180 हमारा कोई एंगल ही नहीं था। ये आपका सेंट्रल पॉइंट है, यहाँ से आपने एक लाइन ऐसे स्ट्रेट ड्रॉ कर दी जिससे कि 180 डिग्री का एंगल बन जाए। अब डी लीजिए और 20 डिग्री इस लाइन से आगे 20 डिग्री और ड्रॉ कर दीजिए। ये आपने डी रखा क्योंकि इस लाइन के ऊपर बनाना है, इसका ध्यान रखना है सेंटर पर सेंटर और लाइन के ऊपर लाइन। उल्टा करके डी रखना है। 20 डिग्री कहाँ पर है आपका, 10 20 ऊपर वाली ही हम हमेशा लाइन लेते हैं। सो ये 20 डिग्री है, यहाँ पर एक डॉट आप लगा देंगे 20 डिग्री के लिए। ओके, अब डी हटाइए, ये वाला जो एंगल है आपका सेंटर में जो आपने बनाया था इसको रिमूव कर दीजिए। और ये जो इसको हटा दिया हमने, ये जो लाइन थी हमने जो कि हेल्प के लिए ड्रॉ की थी, और इस पॉइंट को इस से ज्वाइन करते हुए ये आपका 120, sorry this is equals to 200 degree. Next, next हमारा एंगल है 60 डिग्री। उसके लिए डी को आप इस लाइन के ऊपर रखेंगे जो अभी आपने ड्रॉ की है, 60 डिग्री, ये है आपका 60। यहाँ पर आप एक डॉट लगाएंगे, डी को रिमूव करेंगे और सेंटर से इस डॉट को ज्वाइन करेंगे। सॉरी, ओके, हम्म, ये आपका सेकेंड एंगल हो गया 60 डिग्री का। उसके बाद नेक्स्ट एंगल आपका बचता है 45। नेक्स्ट इस लाइन के ऊपर एंगल रखें, अपना डी रखेंगे अभी, ये जो नई लाइन आपने बनाई है। 45 डिग्री कहाँ पर है, 40 और 50 के बिल्कुल बीच में। सो यहाँ पर 45 ये है आपका, एक डॉट आपने लगा लिया। अब डी रिमूव करिए, एक लाइन यहाँ से ड्रॉ कर दीजिए ऐसे इस पॉइंट से जाती हुई। ये आपका नेक्स्ट एंगल 45 डिग्री हो गया। 45 के बाद नेक्स्ट एंगल कितना था हमारा, 35 डिग्री। 35 के लिए डी अब आप यहाँ पर रखेंगे जो आपने नई वाली लाइन बनाई है इसके ऊपर, और 35 डिग्री आपका होगा 30 और 40 के बीच में ये वाला एंगल। डॉट लगाया, डी को रिमूव कर दीजिए, हटा दीजिए, और इस डॉट को सेंटर से एक लाइन बनाकर ज्वाइन कर दीजिए। लास्ट में जो आपका एंगल बनेगा, बचेगा सॉरी, वो बाय डिफॉल्ट कितना होगा, जो आपका रिमेनिंग एंगल है, ओके अप्रॉक्स, यानी कि 20 डिग्री। ये अपने आप ही 20 डिग्री बच जाएगा। This is 35 degree, this is 45 degree. Okay, अब इनमें कोई भी आप एक की बना दीजिए। फर्स्ट जो कि 200 में हमारे हिंदी वाले बच्चे थे, सपोज करिए इसमें आप स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर रहे हैं, नीचे लिख दीजिए की में। ये हिंदी के जिन बच्चों को आई थिंक हिंदी के मार्क्स हैं सेकंड सॉरी फेवरेट लैंग्वेज इनकी हिंदी है। इंग्लिश ट्वेल्व है तो इंग्लिश में कोई और वो कर दीजिए इंग्लिश क्रॉस वाले हमारे इंग्लिश हैं। नेक्स्ट इज़ मराठी, ये जो डॉट्स वाले हैं ये मराठी है, जो बड़े आपके सर्कल वाले हैं दिस इज़ तमिल एंड जो ब्लैंक है this is Bengali okay so ये आपका आंसर होगा। होपफुली जो कॉन्सेप्ट है किस तरीके से आपको पाई चार्ट ड्रॉ करना है, पहले टेबल कैसे प्रिपेयर करनी है, वो सभी बच्चों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you so much for.